हेलो बच्चों, welcome to this session. ये session किन बच्चों के लिए रखा गया है मैं आपको बता देता हूं। अगर आप IOQJS 2022-23 की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो मैं आपको फर्स्ट ऑफ ऑल ये चीज बता देता हूं, Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पे एक न्यू बैच IJSO का जो है स्टार्ट हुआ है। सो, मेरा नया कोर्स स्टार्ट हुआ है, मैं आपको बता देता हूं, जिसके अंदर मैं आपको IOQJS की बच्चों फिजिक्स कंप्लीट पढ़ा रहा हूं। ये कोर्स अभी अभी स्टार्ट हुआ है, सिर्फ तीन लेक्चर्स इसके अंदर कंप्लीट हुए हैं। अगर आप अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं IJSO की, जिसके अंदर सारी चीजें हम आपको डेप्थ में पढ़ाएं, तो you can enroll into this batch on Unacademy's plus platform. अब मैं आपको बता देता हूं कि किस तरह की प्रॉब्लम्स आपको जो है प्रैक्टिस करनी होती है, किस तरह से आप कॉन्सेप्ट समझ सकते हैं। अगर आप इसके अंदर फंस रहे हैं तो pulley problems are very very important problems. And बहुत बार बच्चों को ऐसा लगता है कि सर ये प्रॉब्लम डिफिकल्ट होगी, इसमें दिक्कत हो सकती है, बट नहीं यार, ये प्रॉब्लम बहुत ईजी होती है, तो इनको आज समझेंगे हम। स्टार्ट करने से पहले session में आपको बता देता हूं, मेरा नाम Rahul Pancholi है एंड कुछ डिटेल्स मेरे बारे में आप लोग के सामने स्क्रीन पे लिखी हुई है बच्चों, ठीक है। आप इस टेलीग्राम चैनल को जरूर फॉलो करना, ठीक है। एंड इसके अलावा जो है इस ट्रैकर्स के लिंक को बुकमार्क कर लेना, इससे आपको जो मेरा यूट्यूब का मटेरियल है, होमवर्क है, प्रॉपरली अरेंज हुए बच्चों एक जगह पर मिल जाएगा। Then इसके अलावा जो है बग्स बाउंटी ऑफर, अगर आपको हमारे किसी भी यूट्यूब वीडियो में इनअप्रोप्रिएट कंटेंट मिलता है जो यूट्यूब गाइडलाइंस को वायलेट कर रहा है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म दे रखा है, उसके जरिए बच्चों आप रिपोर्ट कर सकते हैं। सक्सेसफुल रिपोर्ट करने वाले बच्चों को यहां पर एक्साइटिंग प्राइजेस मिलते हैं। So do report, if you are the first one to report the particular issue, you can claim the prize here. तो चलिए स्टार्ट करते हैं session में। आपको बताता हूं Unacademy प्लस के जो बेनिफिट्स हैं, इंडिया के टॉप एडुकेटर्स की live classes, weekly test, structured courses and unlimited access to the complete content. जैसे आप आइकनिक Subscription लेंगे तो one to one mentorship, customised study planner, study material, expert guidelines, test analysis, ऐसे कुछ एडिशनल फीचर्स आपको आइकनिक Subscription पे बच्चों यहां पर मिलते हैं, ठीक है। Unacademy प्लस पे बच्चों हर फोर्थ session आप लोग के लिए डाउट क्लियरिंग session है, आप अपने घर के कंफर्ट से पढ़ सकते हैं। बैच कोर्सेज आपको हेल्प करते हैं, सारी चीजें आपको एक ही जगह पर अरेंज्ड वे में, स्ट्रक्चर्ड वे में मिल जाए। ध्यान रखना, Unacademy प्लस का Subscription लेते वक्त रेफरल कोड RA live परम सत्य है, आप इसका जरूर इस्तेमाल करें। तो आपकी जो फीस स्ट्रक्चर है दो साल की 22,500 हो जाती है एंड इसके अलावा एक साल का जो है आपका फीस स्ट्रक्चर बच्चों 13,500 हो जाता है। अदर देन दिस बाकी जो है आप सिक्स मंथ एंड थ्री मंथ के जो है फीस स्ट्रक्चर वो भी देख सकते हैं। जेई प्लस का Subscription जैसे आप लेंगे तो for ten percent fee discount keep using the code R A live, respectively आपका दो साल एंड एक साल का फीस स्ट्रक्चर आप यहां देख सकते हैं। अगेन आइकनिक Subscriptions में आपको पेरेंट कनेक्ट अपॉर्चुनिटी मिलती है, पेरेंट समझ सकते हैं कि बच्चे कैसे परफॉर्म कर रहे हैं उनके। तो आइकनिक Subscriptions के अंदर मैं बता देता हूं, आपकी स्क्रीन पे Foundation प्लस का फीस स्ट्रक्चर है। Keep using the referral code R A live for iconic subscriptions on Foundation plus. Similarly अगर आप आइकनिक Subscription जेई प्लस पे लेना चाहते हैं तो उसकी फीस स्ट्रक्चर आप लोग के सामने रखी हुई है, तो आप मेरे कोड का इस्तेमाल करके प्लस Subscription ले सकते हैं। ये कुछ अपकमिंग बैचेस हैं या फिर जो करंट बैचेस आपके Unacademy के जेई प्लस पे चल रहे हैं। So yes, we are there to support you for JEE Main 2022। इसका बैच कोर्स आपको Unacademy प्लस जेई पे मिलेगा।
इसके अलावा गाइस जेई एडवांस 2023 के लिए आपको Unacademy प्लस पे बैच कोर्स मिलेगा। JEE main and JEE advance 2024 के लिए अगेन आपको इसके लिए भी जो है Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पे जो है बैच कोर्सेज मिलेंगे। तो आप इनके अंदर एनरोल करके अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं गाइस। Let's start. IOQJS 2022-23 के लिए जो एस्पिरेंट्स हैं वो एनएलएम की पुली प्रॉब्लम की ट्रिक्स जो है इसको किस तरह से जो है सॉल्व कर सकते हैं। So it's a very very good question जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ठीक है। अब ऐसा सवाल देख के आपको ऐसा लगता है कि सर इसको कैसे किया जाए, एक पुली आ गई है, सिस्टम है, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे यहां पर, ठीक है। तो देखो ऐसे इस तरह के सवालों को करने से पहले मैं आपको आज एक कॉन्सेप्ट सिखाता हूं। इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं Atwood machine. So what is this concept? Atwood machine क्या है गाइस? क्या होता है एटवुड मशीन? एटवुड मशीन जो है ये कॉन्सेप्ट, इसको समझने के लिए आपको क्या करना है, बड़ी सिंपल सा काम करना है आपको। अगर आप कहते हैं कि एक पुली इस तरह से लगी हुई है यहां पर एंड ये आपकी क्या है, फिक्स्ड पुली है आपकी, फिक्स्ड पुली, ये कहीं नहीं जा रही है, अपनी जगह पर फिक्स्ड है बच्चों। देन आपने बोला कि एक रोप जो है इस तरफ हैंग कर रही थी एंड इसके यहां पर मास जो है m1 था एंड दूसरी साइड जो है ये रोप इस तरह से जाके हैंग कर रही है, यहां पर बच्चों मास जो है यहां पर m2 के बराबर है। सपोज आई से, मैं आपको इस कंडीशन में कह देता हूं कि मास 2 जो है ग्रेटर देन मास 1 है, तो ऐसे सिनेरियो में क्या होता है, अगर m2 मास m1 से बड़ा है तो हम क्या कह सकते हैं कि सर अगर m2 बड़ा है तो ये सिस्टम जो है नीचे की तरफ आने लगेगा, इसमें क्या दिक्कत है भैया, जो भारी वो नीचे की तरफ आएगा, जो हल्का वो ऊपर की तरफ जाएगा। अब देखो कुछ छोटी छोटी बातें आपको यहां पर समझनी होती है एनएलएम के अंदर। वो जो चीज होती है क्या होती है, ध्यान से देखें। सिंस यहां पर जो है लेंथ ऑफ रोप जो होती है, लेंथ ऑफ रोप जो है बच्चों फिक्स्ड है, ये चेंज नहीं हो सकती है, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता है कि यार रोप जो है लंबी हो गई या रोप छोटी हो गई। अगर इधर से रोप ए एक्सेलरेशन से नीचे जा रही है तो दूसरी साइड ए एक्सेलरेशन से रोप को ऊपर आना पड़ेगा। सो दैट इज वाई हम कहते हैं दैट एक्सेलरेशन जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में होता है उतना ही दूसरा एक्सेलरेशन आपको अपवर्ड डायरेक्शन में लेना होता है। लेंथ फिक्स रखनी है। इस कॉन्सेप्ट को लेंथ कंस्ट्रेंट कहा जाता है बच्चों। रस्सी छोटी बड़ी नहीं हो सकती है, जितना ये बड़ा होगा उतना ही ये छोटा होगा इस डायरेक्शन में। लेट्स मूव अहेड, आगे की चीजें देखते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज होती है बच्चों, आप यहां पर जो है मासलेस रोप लेके चलते हैं जनरली। मासलेस रोप के अंदर क्या कॉन्सेप्ट है बच्चा आपका यहां पर कि टेंशन सेम होती है पूरे रोप के अंदर, इन कंप्लीट रोप। तो एक रोप के अंदर जो है हर एक पॉइंट पे जो है टेंशन जो है सेम होती है गाइस। तो हम क्या कह सकते हैं, इफ आई से कि अगर ये इस तरह का सिस्टम है, सबसे पहले आपको क्या करना होता है, इसे कहते हैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाना। फ्री बॉडी डायग्राम में आपको क्या करना है, सबसे पहले नॉन कॉन्टेक्ट फोर्सेस को मार्क कर दो। नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स मतलब ग्रेविटी, ग्रेविटी नीचे पुल करेगा, ग्रेविटी नीचे पुल करेगा। सबसे पहले ग्रेविटी मार्क कर दिया। देन आपने बोला कि सर यहां पर जो है टेंशन है, टेंशन जो है इसे ऊपर के डायरेक्शन में पुल करेगा, टेंशन इसे ऊपर के डायरेक्शन में पुल करेगा। टेंशन क्या होता है ना, टेंशन ऑलवेज पुलिंग फोर्स होता है, ये भी अपने को पता होना चाहिए। टेंशन कभी धक्का नहीं देता यार, tension is always pulling force. तो टेंशन धक्का क्यों नहीं दे सकता? जस्ट इमेजिन करो एक ब्लॉक है, उसको रोप से बांधा और रोप को आपने धक्का दिया, क्या ब्लॉक चलेगा? नॉट पॉसिबल, ब्लॉक नहीं चलेगा। जब आप उसे खींचोगे तभी ब्लॉक चलेगा। तो tension is always a pulling force, please remember this thing. अब आप बोलोगे सर टेंशन दोनों को पुल कर रहा है, ऐसा क्यों? एमजी दोनों को नीचे पुल कर रहा है, ऐसा क्यों? गाइस देखो क्या होता है यहां पर, अगर ये ए नीचे की तरफ जा रहा है तो इसका मतलब जो है ग्रेविटी जीत गई है। Gravity is more than tension, M two G is more than tension, that is why this block is going downwards. यहां पर क्या है, ब्लॉक अपवर्ड्स आ रहा है, इसका मतलब टेंशन जो है वो जीत गया है, एम वन जी छोटा है, इसकी वजह से ब्लॉक ऊपर की तरफ जा रहा है। तो इस प्रकार से आप एटवुड मशीन के अंदर जो है ऐसे डिफाइन करते हैं। This this concept is known as Atwood machine. अब आप क्या बोलेंगे सर आपने एनएलएम का एक बहुत ही बढ़िया फॉर्मूला पढ़ा होता है, net force is equals to mass into acceleration. Let's understand कि इसको किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं इस प्रॉब्लम के अंदर। तो हम बोलेंगे सर सबसे पहले राइट पुली के लिए सॉल्व करें। राइट पुली के लिए नेट फोर्स कौन सा है? एम टू जी नीचे, टेंशन ऊपर। सर आपने एम टू जी में से टेंशन को क्यों माइनस किया, टेंशन में से क्यों नहीं माइनस किया? जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन उसी डायरेक्शन में net force, net force down होगा यहां पे क्योंकि एक्सेलरेशन नीचे है। It is equal to sir M two into A के बराबर। ये net net force is equal to M A आपने यहां पर अप्लाई किया। इसके लिए क्या नेट फोर्स अपवर्ड डायरेक्शन में, तो आपने बोला कि tension minus M one G is equal to M one A के बराबर। अगर मैं दोनों की दोनों चीजों को ऐड कर देता हूं तो क्या मिल रहा है मुझे यहां पे, देखिए M two minus M one into G is equals to M two plus M one into A. ये बहुत ही बहुत ही जबरदस्त एक आपका रिजल्ट यहां निकल के आता है। This is how the acceleration of the Atwood machine is given. Acceleration of the Atwood machine is given as m2 minus m1 into g divided by m1 plus m2. So ये आपका एक फॉर्मूला होता है जिससे आप एक्सेलरेशन की वैल्यू इजीली निकाल सकते हैं। बट मैं आप सबको ये रिकमेंड करूंगा कि यार फॉर्मूला कोई भी याद मत करो, ठीक है, because solving the problem by learning the formulas मजा नहीं आएगा, ठीक है। मैकेनिक्स है ही ऐसी चीज जिसके अंदर आपको न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन के अंदर जो है फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। सिर्फ F net is equal to M A का एप्लीकेशन करते हैं। तो जरा इस प्रॉब्लम को करके देखते हैं, जो आपको पढ़ा है बिल्कुल उसी तरह का प्रॉब्लम। आप बोलेंगे सर नीचे क्या लग रहा है, सर टेन जी, नीचे क्या लग रहा है सर? फाइव जी। ऊपर क्या लग रहा है सर? टेंशन। ऊपर क्या लग रहा है sir? Tension. What can I say here? हम बोल सकते हैं ऑब्वियसली भारी वाला नीचे जाएगा, हल्का वाला जो है आपका ऊपर जाएगा। What can I write here sir? 10g minus tension, 10g minus tension is equals to 10a. What can I write here? I can write tension minus 5g is equals to 5a. दोनों को सर ऐड करके देखते हैं क्या आता है अपना। ऐड करने पे आप बोलते हैं सर टेंशन एंड टेंशन जो है आपका सिंप्लीफाई हुआ गया, that is equals to 5g is equals to 15a. Acceleration की वैल्यू जो है 5g by 15, that is equal to g by 3, that is the correct answer. तो भाई देखो कोई ऑप्शन के अंदर g by 3 दे रखा है क्या? यस, ऑप्शन नंबर जो सी है आपका, ऑप्शन नंबर सी के अंदर जो है g by 3 आंसर दे रखा है। That is how you can solve this problem. आज के बाद किसी को इससे डरना नहीं है यार, सिंपल एटवुड मशीन कॉन्सेप्ट है। आपको क्या करना है? टेंशन, इसे कहते हैं free body diagram. Contact forces आपके टेंशन है, नॉन कॉन्टेक्ट फोर्सेस ग्रेविटी है। मार्क करो, F net is equal to M A लिखो, सिंपल प्रॉब्लम ऑफ पुली। तो इस तरह से एक सिंपल प्रॉब्लम आपने पुली की यहां पर करना सीखा। पहला सवाल आपको मैंने करना सिखाया, आपके इसकी इसी के साथ साथ जो है एटवुड मशीन का कॉन्सेप्ट बच्चों आप जो है यहां पर समझे कि एटवुड मशीन क्या है, कैसे हम इसे यूज कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे कुछ कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझते हैं और देखते हैं कि किस तरह से जो है सेकंड प्रॉब्लम हम खत्म कर सकते हैं। प्रॉब्लम नंबर टू गाइस, अब आपको ऐसा लग रहा होगा सर यहाँ तो दो स्ट्रिंग हो गई। डू नॉट वरी, एक रोप की टेंशन टी वन ले लो, दूसरे की टी टू ले लो। सर कैसे? लेट अस सी। देखो ये फाइव प्लस टू सेवन है और ये एट है, एट भारी है तो एट नीचे लेके जाएगा और ये पूरा सिस्टम ऊपर की तरफ जाएगा। सर एक्सेलरेशन सेम क्यों बेटा? रस्सी जो होती है ना रोप के लिए हम हमेशा ऐसा कहते हैं कि रोप जो है आपकी इनएक्सटेंसिबल है, इनएक्सटेंसिबल, इनकॉम्प्रेसिबल, ठीक है, इनएक्सटेंसिबल, इनकॉम्प्रेसिबल, कंप्रेस भी नहीं कर सकते हैं, खींच भी नहीं सकते हैं। सो हम ऐसे में क्या बोलते हैं, जितने एक्सेलरेशन से ये नीचे गया उतने से ये ऊपर की तरफ आने लग जाएगा। Sir what are the two ropes you can see here? ये एक रोप आपको दिख रही है यहां पर, ये जा रही है। Sir where is the second rope? Second rope आपको ये दिखाई दे रही है, ये रही आपकी सेकंड रोप, ये आपको दिखाई दे रही है। अब हम क्या बोलते हैं सर, सबसे पहले आप जो है नॉन कॉन्टेक्ट फोर्सेस मतलब ग्रेविटी को मार्क कर दें यहां पर, एट जी नीचे, टू जी नीचे, फाइव जी नीचे, मार्क कर दिया सर। अब सर आप टेंशन मार्क करें, लेटेस्ट से मैंने इसकी टेंशन को बोला टी वन के बराबर, यहां की टेंशन भी टी वन। अब जरा ध्यान से देखना, this is very very important to understand. Tension इसे नीचे खींचेगी, बोलेगी रुक, टेंशन इसे ऊपर खींचेगी, बोलेगी चलो टी टू।
अब बच्चा क्या करता है ना, इस तरह से टेंशन की जो है ये मार्किंग गलत कर देता है। टेंशन की मार्किंग गलत ना करें, इस तरह से आपने सारी चीजें मार्क कर दी। Now what is the next step? Next step में आप क्या बोलेंगे, net force is equal to M A, खत्म, सारी चीजें खत्म, बिल्कुल simple. Net force is equal to M A कैसे लगाएँगे सर, देखते हैं जरा net force is equal to M A कैसे लगता है। सबसे पहली बात सवाल में पूछा क्या गया है वो तो देख लो यार। सवाल में पूछा गया tension in the string in between P and Q, P and Q के बीच वाली स्ट्रिंग, इस वाले स्ट्रिंग की टेंशन पूछी है। So what can I do here, हम बोलेंगे सर टेंशन टी टू ऊपर खींच रहा है, ग्रेविटी नीचे लग रहा है, minus two G is equal to two A के बराबर। सर यहां पर दो वेरिएबल है, टेंशन और एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन कैसे निकालें जरा इस पे कंडीशन लगाते हैं। ऊपर वाले ब्लॉक पे फाइव के जी पे लगाया, टेंशन वन ऊपर खींच रही है, फाइव जी नीचे खींच रहा है, टेंशन टी टू नीचे खींच रही है, it is equals to sir five into acceleration. तो ये ना भूलें कि सर ग्रेविटी तो नीचे खींच रही है, टेंशन टी टू भी नीचे खींच रही है। जरा इसके ऊपर आए अपन, अब एट के जी वाले पे क्या हुआ सर, एट जी नीचे खींच रहा है, टेंशन टी वन रोक रही है, it is equals to eight है। क्या कर सकता हूं सर, यहां से टी वन की वैल्यू इधर डालो, यहां से टी टू की वैल्यू ऐसे, या तो तीनों इक्वेशन को ऐड कर दो आप, तो तीनों इक्वेशन को ऐड कर दो। What will happen if I add all them? T two T two गया, टी वन टी वन गया, eight G minus five G minus two G, तो ये आया जी, एट जी माइनस सेवन जी हो गया ना। और ये कितना हुआ sir, five plus two seven, seven plus eight is equal to fifteen. Acceleration sir system का जी बाय फिफ्टीन निकल के आ गया आपका। एटवुड मशीन से आप ये कर सकते थे, आप ऐसे बोल सकते थे सर एटवुड मशीन क्या कहता है आपका, जो नीचे ले जा रहा है वो वाला वेट एट जी, जो ऊपर की तरफ आ रहा है वो दोनों minus five plus two seven G divided by net mass fifteen. Atwood machine concept से आप डायरेक्टली भी लिख सकते थे इसे इस तरह से, कोई दिक्कत नहीं, बट एनएलएम के कॉन्सेप्ट समझना बहुत जरूरी है। इस तरह से आपका एक्सेलरेशन आया है ना। अब अपन क्या कह सकते हैं कि सर यहां से टी टू की वैल्यू निकालना कितना आसान है, just use this formula first one. तो T two is equals to two G plus two A, two A में कितना लिखा टू जी बाय फिफ्टीन के बराबर, मल्टीप्लाई किया तो thirty, thirty two G by fifteen के बराबर। जरा देखिए कोई आंसर मैच कर रहा है कि हाँ सर डी आंसर मैच कर रहा है। अगर डी आंसर मैच कर रहा है तो बिल्कुल सही मैच कर रहा है आपका, यही आंसर की का आंसर है, D is the correct answer. So that is the way आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते थे। सिंपल एटवुड मशीन जो है आपने पहले सीखी, फिर किस तरह से प्रॉब्लम्स यहां सॉल्व की जाती है आपने यहां पर इस तरह से देखा। आइए तीसरी प्रॉब्लम पे चलते हैं गाइस। अब यहां क्या कर दिया भाई, अब यहां पर जज्बात बदल गए हैं। यहां पर क्या है ना, मूवेबल पुली है, मूवेबल पुली। सर मूवेबल पुली में क्या चक्कर हो गया सर, इसमें क्या प्रॉब्लम हो गई? अब देखना मूवेबल पुली, पुली का कॉन्सेप्ट भी देखो आप, मूवेबल पुली में क्या होता है।
मूवेबल पुली में क्या चक्कर होता है? देखिए यार, सबसे पहली बात तो जो है हम यहाँ पर हमारे सिलेबस के अंदर मासलेस पुलीज की स्टडी कर रहे होते हैं, मासलेस पुली। ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, अगर मान लो आपने बोला कि एक जैसे इसी पुली को पकड़ते हैं, इस पुली में क्या होगा, एक रस्सी ऊपर है, दो रस्सी यहाँ पर साइड में, तो हम क्या बोलेंगे, दो रस्सी जो साइड में है इनके बारे में जो है ड्राइंग बना ले, ये ऐसी, ये ऐसी, ठीक है। अब देखो ये सेम रोप है पूरी, कहां गई भाई, सेम रोप है, यहां से लेके यहां तक ये सेम रोप बच्चा, सेम रोप के अंदर सेम टेंशन। तो आपने बोला कि सर ये पुली नीचे ऐसे टी से खींच रही होगी, ये टी से ऐसे खींच रही होगी। अब आपने बोला कि एक रोप यहां से ऐसे जा रही है, what will be the value of tension T dash here? हमें कुछ नहीं पता यार, ठीक है। हम कहते हैं कि let us से कि ये पुली एक्सेलरेशन ए डैश से नीचे जा रही है, मान लो। अब हम क्या कह सकते हैं कि sir F net is equal to M A का एप्लीकेशन करते हैं। F net is equal to M A के एप्लीकेशन से क्या समझ में आता है, एम किसका डालेंगे, जिसके ऊपर लगा रहे हैं, ये किसका है, मास ऑफ पुली, तो जीरो। ओ भाई साहब नेट फोर्स जीरो आ गया। नेट फोर्स जीरो क्यों आ गया, क्योंकि पुली का मास ही नहीं है बेटा आपका। तो आप नेट फोर्स जीरो कहेंगे तो नीचे लगने वाला टी है और टी है, तो that is two T, two T नीचे लग रहा है, ऊपर क्या लग रहा है, T dash is equal to zero. तो यहां से आपको मिलता है टी डैश की वैल्यू बच्चों टू टी के बराबर हो जाती है। Very very important point, T dash की वैल्यू बच्चों आपकी टू टी के बराबर हो जाती है। तो ध्यान रखना इस तरह का कभी भी सिस्टम होता है जिसमें मासलेस पुली होती है तो आप डायरेक्टली इसे टू टी ले लेते हैं, समझे बात को। तो कहने का मतलब यह है कि इस प्रॉब्लम में आप क्या करेंगे, अगर आप कोई बच्चा इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है तो वो सबसे पहले ऐसा करेगा कि सर ये हमें पता था कि यहाँ का टेंशन टी है, यहाँ का टेंशन टी है, यहाँ का टेंशन टू टी है, यहाँ का टेंशन टू टी है। First step to decode the problem. इस तरह से प्रॉब्लम को आप डिकोड करते हैं, इस तरह से प्रॉब्लम को आप समझते हैं। Sir what is the next step, next step क्या होगा? Three masses M1 and M2 R3 M3 are attached to a single so to a string pulley system as shown. All the masses are held at rest and then released. To keep M3 at rest, the condition is, M3 को रेस्ट पे रखना है तो कंडीशन क्या होगी? अरे यार कितनी सिंपल बात है। अगर मैं M3 को रेस्ट पे रखना चाहता हूं, इसको रेस्ट पे रखना चाहता हूं, तो मैं क्या बोलूंगा? मैं बोलूंगा कि सर नीचे लगने वाला फोर्स कितना है, M3G के बराबर। इस, इस ब्लॉक की स्टडी करें तो आप बोलेंगे टू टी की वैल्यू किसके बराबर है, एम थ्री जी के बराबर सर। ठीक है, सिंपल है, ठीक है सर। अब सर यहां क्या हो रहा है आपका, आप पूरा सिस्टम समझे यहां पर कि सिस्टम किस तरह से बिहेव कर रहा है। अब हमें नहीं मालूम कि सर इसका क्या एक्सेलरेशन होगा, किस तरह से जा रहा होगा, क्या कर रहा होगा, we do not know about anything. But क्या हम ऐसा कह सकते हैं क्या, एक भारी होगा एक हल्का होगा, एक भारी होगा एक हल्का होगा। अगर ये रेस्ट पे है, एम थ्री रेस्ट पे है, तो ऑब्वियस सी बात है ये पुली भी रेस्ट पे होगी।
ये भी रेस्ट पे होगी। ऐसा थोड़ी हो सकता है कि ये रेस्ट पे और ये चलने लग जाए। लेंथ ऑफ स्ट्रिंग क्या होती है जो मैंने आपको ऑलरेडी लिखा दी है, रोप जो है इनएक्सटेंसिबल है, इनकम्प्रेसिबल है। हम कभी नहीं बोलते कि रोप लंबी हो गई, रोप छोटी हो गई, रोप की लेंथ फिक्स रहती है, यही मान के अपन चलते हैं। तो आपने बोला ये भी रेस्ट पे रहेगा। अब देखो ऐसा हो सकता है, this can be the scenario कि M1 M2 में से कोई एक भारी हो। लेट से मैंने बोला M1 भारी था तो ये एक्सेलरेशन ए से नीचे जाने लगा, M2 acceleration ए से ऊपर जाने लगा। इस विजुअलाइजेशन को समझना गाइस कि ऐसा हो सकता है कि ये इसके ऊपर स्लिप कर रहा हो, ये ऊपर जा रहा हो, ये नीचे जा रहा हो। बाकी ये जो है ब्लू वाला सिस्टम जो है, ब्लू वाली रोप जो है यहाँ पर दिखा रखी है, ब्लू वाली रोप बना देते हैं इसे। ये ब्लू वाली रोप जो है बिल्कुल रेस्ट पे, उसने टाइट से पकड़ के रख रखा हो, बस बस ये इस पर फिसल रहा हो। तो सर पहली चीज तो जो है, अगर सिस्टम को रेस्ट पे रखना था, M3G को रेस्ट पे रखना था, तो ये बात समझ में आई, two T is equal to M three G. What can I apply here, यहां क्या अप्लाई कर सकता हूं कि सर देखो ये टेंशन जो है इसे ऊपर खींच रही है, ये जो है mg नीचे खींच रहा है, तो इसमें एफबीडी बनाया, M1G नीचे, M2G नीचे, ठीक है। Sir net force is equal to M A लिख दो, नेट फोर्स इसका डाउन होगा, तो हमने बोला कि sir M one G minus tension is equal to M one into A. इसके लिए क्या बोलेंगे, टेंशन ऊपर है minus M two into G is equal to M two into A. ये दो रिलेशन आ गए। अब जरा रिजल्ट देखो, रिजल्ट में क्या है, सारे मास मास का रिलेशन है, सारे मास मास का रिलेशन है। अब मैं चाहता हूं कि मैं यहां पर टेंशन की वैल्यू डाल दूं, रिजल्ट बन सकता है। तो इन दोनों रिलेशन से मास एक्सेलरेशन को उड़ा दो यार, इन दोनों एक्सेलरेशन, इन दोनों इक्वेशन से एक्सेलरेशन को कैसे उड़ाओगे, मैथमेटिक्स से तो बच्चा M2 से मल्टीप्लाई किया और इसे जो है M1 से मल्टीप्लाई किया। Now the equations are M one M two G minus M two T is equals to M one M two into A के बराबर। ये क्या लिखा हुआ है, M one into T minus M one M two into G is equals to M one M two into A के बराबर। जब सब्ट्रैक्ट करूंगा तो ये नेगेटिव साइन, ये पॉजिटिव साइन, ये नेगेटिव साइन, तो ये गया, ये गया, ये सब्ट्रैक्ट हुआ तो देखो क्या आ रहा है, M one M two into G, इसमें यही चीज ऐड हुई तो ये डबल हो गया, और नेगेटिव में क्या आया, minus M two T minus M one T is equals to zero के बराबर। मैथमेटिक्स है यार पूरी। टेंशन की वैल्यू कैसे निकाली sir, twice of M one M two into G divided by M one plus M two के बराबर, ये आई वैल्यू। ठीक है भैया, सिंपल मैथमेटिक्स है। इससे क्या हुआ, अपन ने बोला कि सर टेंशन की वैल्यू क्या करो, उठा के यहां पे डाल दो। देखो भैया क्या चल रहा है यहां पर, तो अपन ने बोला कि टू टी की वैल्यू कितनी आ रही है, एम थ्री जी के बराबर। तो आपको समझ में आया कि टेंशन की वैल्यू जो है कितनी हो गई, twice of M one M two into G divided by M one plus M two, और यहां पे लिखा हुआ आ रहा है बच्चों एम थ्री इंटू जी के बराबर। सर जो कैंसिल आउट हो रहा है कैंसिल आउट कर दो, जी गया जी गया, ये लिखा हुआ है four times of M one M two is equals to M three, M one plus M two यहां मल्टीप्लाइड हो गया। लंबा तो जा रहा है सवाल बट इजी है यार। Four M one M two is equals to M one M three plus M two M three, ये निकल के आया। हमने क्या किया, इसको पूरे को M one M two M three से डिवाइड किया, इस पूरे को M one M two M three से डिवाइड किया। L H S R H S में सेम चीज से डिवाइड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आपका ये रिजल्ट क्या आ रहा है, four upon M three is equals to one upon M two plus one upon M one. बताओ कोई ऐसा रिजल्ट दिख रहा था क्या? कितना प्यारा, कितना अद्भुत सवाल था। इस तरह से जो है फाइनल रिजल्ट पे अपन पहुंचते हैं। I hope आपको जो है सी आंसर यहां पर निकलता हुआ दिख गया होगा। बड़ा अच्छा प्रॉब्लम था यार। Concept of pulleys, tricks to solve the pulleys, नहीं ये ज्यादा टफ नहीं है, अगर समझोगे तो इजी लगेगा यार आपको, ठीक है। ये आपने रेस्ट की कंडीशन लगाई थी, ये simple net force is equals to M है। तो इस प्रकार से बच्चों आप पुली के क्वेश्चंस जो है मैक्सिमम क्वेश्चंस कर सकते हैं अगर आप सिंपल फ्री बॉडी डायग्राम बनाना जानते हैं तो। तो ये प्रॉब्लम नंबर थ्री आपका यहां पर कंप्लीट हुआ। Let's see कि यार प्रॉब्लम नंबर जो है फोर हम कैसे कर सकते हैं। चार सवाल आपको इस session के अंदर मैंने प्रोवाइड किए। भाई बहुत बढ़िया सवाल, बहुत ही बढ़िया सवाल, बहुत ही अमेजिंग सवाल। अब इसे किस तरह से कर सकते हैं हम, यहां पर क्या समझ सकते हैं कि सर हो क्या रहा है यहां पर। तो in this figure the block A, B and C each of mass m having accelerations A1, A2 and A3 respectively. F1 and F2 are external forces of magnitude 2 mg and mg respectively. Then अब यहां पर क्या है यार, ठीक है, देखो एक ब्लॉक है A जिसका मास m है, फोर्स इतना लगा। एक ब्लॉक, ब्लॉक है जिसका मास है m और इसका है 2m, ये है m और इसका मास है m और इस पे mg लगा। देखकर ऐसा लगता है कि जो इनके एक्सेलरेशन है सारे बराबर होंगे, तो कुछ बच्चे ऑप्शन वन मार देते हैं, वन गलत है यार। Try to understand the idea behind this problem कि इसके पीछे आइडिया क्या है, ठीक है। अच्छा एक और चीज अब आप यहां पर समझें, मैं चाहता था कि आप सारे क्वेश्चंस के जरिए इन कॉन्सेप्ट्स को जो है और क्लियर करें, ठीक है। अगर आपकी कोई रोप होती है, let us से कि एक रोप थी ऐसी, ये आपका फिक्स्ड प्लेस था एंड एक रोप जो है ऐसे थी यहां पर। अगर किसी ने बोला कि यार मैंने यहां पर फोर्स लगा दिया आपका यहां पर let us से थ्री एम जी के बराबर, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया, उस एक्सटर्नल फोर्स के अप्लाई करने की वजह से यहां टेंशन कितनी हो जाएगी, three M G. So it is very very important that tension in rope या तो आप जो है एटवुड मशीन से सॉल्व करते हैं निकाल के, या फिर अगर आपने एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया है तो उसके बराबर हो जाती है, is equal to F external applied. अगर आपने इसे डायरेक्टली लगा दिया, इसे डायरेक्टली खींच दिया तो एक्सटर्नल फोर्स जो अप्लाई किया है उसके बराबर जो है आपकी यहाँ पर टेंशन हो जाएगी, ठीक है। अब जरा इस प्रॉब्लम को जो है डिकोड करने की कोशिश करते हैं। तीन सिनेरियोज हैं sir, let us understand the three scenarios. तो केस वन की कहानी क्या है जरा यहाँ पे देखना। सर ऐसा था, ऐसी पुली थी यहाँ पे, पुली के जो है यहाँ पर आपका रोप था, क्या मास था सर, ये एम था यहाँ पर, तो हम बोलेंगे एम मास की वजह से नीचे ग्रेविटी लगी एम जी, एंड इसके अंदर रस्सी में टेंशन आया टी। ये रोप जो है इधर गई एंड इधर जाने के बाद इस रोप पे कितना फोर्स लगाया, खींचा, इसे एक्सटर्नल फोर्स टू एम जी से खींचा, एक्सटर्नल फोर्स टू एम जी से खींचा। जैसे ही आपने इसे टू एम जी से खींचा, इस रस्सी के अंदर जो टेंशन थी वो एफ एक्सटर्नल के बराबर निकल के आ गई, that is equal to two M G. What can I say here sir, ये टू एम जी इधर ट्रांसफर हो जाएगा क्योंकि टेंशन पूरी सेम है, और ये किसी एक्सेलरेशन ए वन से ऊपर आने लग जाएगा block. How can I understand the value of acceleration A one? मैं क्या कह सकता हूं, ध्यान से देखना, net force is equals to M A, यही एप्लीकेशन करनी होती है बार बार। नेट फोर्स कौन सा सर, टेंशन ऊपर लग रहा है, नीचे क्या लग रहा है, एम जी नीचे लग रहा है, it is equals to M A. Sir M की वैल्यू कितनी, मास एम है, एक्सेलरेशन ए वन है। टेंशन की वैल्यू यहां डाली two M G minus M G is equals to M A one के बराबर, इससे आया M G is equals to M A one के बराबर, ये गया ये गया, एक्सेलरेशन वन की वैल्यू जो है जी के बराबर आपकी ऐसे निकल के आई। सो ये सबसे पहले आपने ये समझा कि कैसे ये वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन अपन यहाँ पे निकाल सकते हैं। अब केस टू पे चलते हैं यार, केस टू क्या कह रहा है जरा देखो। केस टू के अंदर उन्होंने क्या किया, अब आपकी वापस से जो है ऐसे पुली लगी हुई है एंड पुली के दोनों तरफ जो है ब्लॉक्स लटक रहे हैं, देखो एक तरफ एम एक तरफ टू एम, और कोई फोर्स नहीं लगा रखा है। ये आपका एम है ब्लॉक और दूसरी साइड जो है ऐसे नीचे जा रहा है, ये टू एम है आपका। सर आप कैसे कर सकते हैं, ध्यान से देखना, बड़े ध्यान से समझना। यहां का टेंशन टी, यहां का टेंशन टी, सेम रोप के अंदर बच्चों टेंशन सेम होता है। इसमें नीचे लगने वाला फोर्स एमजी के बराबर, इसमें नीचे लगने वाला फोर्स टू एमजी के बराबर। ऑब्वियसली बात है, भारी वाला जीत जाएगा, भारी वाला नीचे आएगा, तो ये सिस्टम एक्सेलरेशन ए टू से नीचे आ रहा है, ये सिस्टम में एक्सेलरेशन ए टू से ये साइड आपके ऊपर की तरफ जा रही है। Now what can I do further, इसके अंदर हम क्या कह सकते हैं sir, net force is equals to M A के बराबर है ना, यही एप्लीकेशन अपन करेंगे, है ना। यहाँ ए टू क्यों माना, क्योंकि सेकंड केस है तो ए टू मान के सॉल्व कर रहे हैं इस जगह। सर सबसे पहले आप राइट साइड वाले पे जो है सिंपल इक्वेशन लगाएं, तो आप बोलेंगे two M G minus T is equals to two M into A two के बराबर। ठीक है, बड़ी सिंपल बात, बड़ी आसान बात अपन ने ये समझ ली, two M into A two के बराबर आपका ये निकल के आ गया। What will happen to this side, यहां पर आप बोलेंगे सर ये टेंशन जो है ऊपर है, minus M G is equals to M into A two के बराबर। Let's just add both the equations, याद आ रहा है ये तो एटवुड मशीन है भाई, एटवुड मशीन है सिंपल। तो ये कितना हो गया, M G is equals to three M A two के बराबर। ए टू की वैल्यू कितनी सर, जी बाई थ्री के बराबर आई।
यहां कितनी आ रही थी जी, यहां पर कितनी आ रही है जी बाई थ्री। पिक्चर खत्म नहीं हुई है सर, तीसरा केस भी अभी आपके सामने। तीसरा केस जो है वहीं सॉल्व कर देंगे बाजू में, नहीं यार आराम से खाली पेज लेके आराम से सॉल्व करते हैं। यहां पर केस थ्री देखते हैं अपन। यहां पर what is taught in case three. Case three में ऐसा बताया गया है कि अगेन सर एक पुली जो है यहां पर है एंड एक ब्लॉक जो है इस साइड है। ये तो हर ही साइड हर जगह ही ऐसा हो रहा है कि एक ब्लॉक इस साइड है। जरा स्टडी करते हैं क्या है, एम एम सेम मास और एक एक्सटर्नल फोर्स एम जी लगा रखा है, ठीक है। तो ये एम है, ये एम है और एक एक्सटर्नल फोर्स अपना यहाँ एम जी लगा रखा है। बेटा अब यहां पर आप ये चीज यूज नहीं कर सकते, ये जो मैंने पढ़ाई थी ना कि जितना एक्सटर्नल फोर्स लगाया उतना टेंशन, बिकॉज यहां पर कोई ब्लॉक ही नहीं था ना यार, इसकी वजह से डायरेक्ट ऐसा हो जाता था। यहां पर ऐसा नहीं है यार, यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, understand the concepts of Newton's laws of motion. सबसे पहले ग्रेविटी बताओ, ये एमजी ग्रेविटी, ये एमजी ग्रेविटी, भाई ग्रेविटी थोड़ी गायब हो जाएगी, वो तो लगेगी ही लगेगी। फिर आपने बोला कि यहां पर सर टेंशन फोर्स थी, यहां पर टेंशन फोर्स थी, दोनों साइड जो है बच्चों इस तरह से आपने टेंशन फोर्स यहां पर मान लिया। Now what I can do sir, वापस से वही बात बोलो, ये भारी लग रहा है क्योंकि एमजी तो वेट है और एक्सटर्नल फोर्स भी है, तो ये ए थ्री से नीचे जाएगा, ये ए थ्री से ऊपर जाएगा। Simple equations of NLM. हमें क्या करना है sir, net force is equals to M A, वापस से वही अप्लाई करना है। सबसे पहले राइट वाले के लिए लगाते हैं, नेट फोर्स कितना है, एमजी प्लस एमजी, एक तो ग्रेविटी का एमजी है प्लस एक्सटर्नल फोर्स का एमजी है। टेंशन क्या बोल रहा है, रुक जाओ, it is equals to mass into acceleration A three बोल दिया, एम मास आएगा। देखो डिफरेंस क्या आ जाता है, इससे पहले मैं अगर आप मास ले रहे थे तो टू एम ले रहे थे क्योंकि ये टू एम था, अब ये टू एम नहीं बचा। कोई बच्चा ऐसे बोल सकता है कि सर देखो यहां भी तो टू एम जी है और यहां भी तो टू एम जी है, एक ही तो बात है। नहीं, यहां पर मास एम हो गया बेटा, that is a different thing here. Okay sir, अब आगे क्या कर सकते हैं सर, इस वाले पे आओ, अपना टेंशन ऊपर खींच रही है, ग्रेविटी नीचे खींच रहा है mg, it is equal to sir M into A three के बराबर। ये रही बात। अब मैं क्या कर सकता हूं, दोनों इक्वेशंस को जब ऐड करता हूं तो क्या आता है, ध्यान से देखना, two m g minus m g is equals to twice of M A three. तो इससे आता है m g is equals to twice of M A three. A three की वैल्यू जो है आपके निकल के आती है यहां पर बच्चों जी बाय टू के बराबर। So now you can easily compare guys, easily आप कंपेयर कर सकते हैं। एक्सेलरेशन वन जो था आपका जी निकला था, एक्सेलरेशन टू आपका जो है पॉइंट थ्री थ्री जी निकला था आपका, एक्सेलरेशन थ्री आपका जो है पॉइंट फाइव जी के बराबर निकला था। तो now how can I say what is the final answer? Final answer आपका निकल के आता है कि ए वन बड़ा है, देन उसके बाद ए थ्री है, देन उसके बाद सबसे एंड में जो है आपका ए टू है। A one, A three, A two is the correct sequence, ठीक है। तो A one, A three, A two, here is the correct sequence, B is the correct answer.
I hope guys, I hope guys ये session आप लोग के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहा होगा, जहां पर आपने किस तरह से इस तरह से पुली सिस्टम जो होते हैं इनको सॉल्व किया जाता है ये चीज सीखी होगी। ऐसे ही आपको बैक टू बैक सेशंस मेरे अगले तीन चार दिन में बहुत सारे मिलने वाले हैं, ठीक है। So guys if I am on leave, preparation नहीं रुकनी चाहिए, प्रैक्टिस नहीं रुकनी चाहिए। तो इसी तरह से और बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो है आपकी प्रिपरेशन के लिए मैं लेके आता रहूंगा यूट्यूब पे। Thank you guys, thank you for joining session. आप हमारी Unacademy की फ्री Special Classes जो है ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy प्लस Subscription लेने से पहले आप उस एक्सपीरियंस को डेफिनेटली जी सकते हैं। टेलीग्राम जो है मेरा t dot m e slash R A live, इसे जरूर ज्वाइन कर लेना। इसको ज्वाइन करने से आपको मेरे updates and notifications time to time यहां पर मिलते रहेंगे। इसके अलावा गाइस Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पे जो है Special Classes के अंदर आप live real time interactions using chat and emojis, ask questions using the question tab, live poll options for the quizzes, poll leaderboard to compete with your friends, ऐसे सारी चीजें जो है आप एक्सेस कर सकते हैं Unacademy की Special Classes में। Do like the channel Let's Crack Foundation and NTSE जो हमारा चैनल है इसे लाइक जरूर करना, बेल आइकन जरूर हिट करना, and keep using my referral code R A live for all the Unacademy plus subscriptions. ऐसा करने से बच्चों आपका टेन परसेंट फी रिड्यूस हो जाता है Unacademy के ऑल दी प्लस Subscriptions पे, ठीक है। Do like the video, do share the video, like and share जरूर करना। इससे क्या होगा, आपको हमारे सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। Thank you guys, take care, मिलते हैं बाकी सेशंस में। बाय बच्चों।